असलाम उलेकुम, सुभीवर्ज इस वीडियो में हम बहुत ही खुबसूरत इमिज क्रियेट करने वाले हैं, इन्हें क्रियेट करना बहुत आसान है जो मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूँ, वीडियो को बिना स्किप किये मुकमल देखिएगा, चलिए वीडियो क करते हैं स्टार्ट, तो साबसे पहले आपने अपना कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है, और सर्च करना है, बिंग इमिज क्रियेटर, इस पहली वबसाइट को ओपन कर लेना है, ओपन करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, यहां पे आप प्र इमिज क्रियेट बटन पर क्लिक करना होगा, हमारी मिज क्रियेट हो रही गया, तो हम कुछ सैकिन वेट कर लेते हैं, वेट करने के बाद आप देख सकते हैं कि हमारी मिज क्रियेट हो चुकी है, हम इन में से कोई भी मिज ओपन कर लेते हैं, सो वीवर्ज आप देख सकते है कि बहुत ही प्यारी image create हो चुकी है मैंने जो कुछ भी प्रोमिट में लिखा हुआ था सेम वैसी picture generate हो चुकी है हम इन्हें download भी कर सकते है download करने के लिए simply 3D road पे क्लिक करना है और download पे प्रेस कर देना है हमारी image download हो चुकी है तो हम back आ जाते हैं अगर आपको यह image पसान नहीं आती तो आपने दुबारा create बटन पे क्लिक करना है दुबारा create होने वाली image पहले से काफी change होगी so viewers आप देख सकते हैं कि हमारी image पहले से काफी change हो चुकी है हम इस से भी download कर लेंगे अब हम back आ जाते हैं अगर आप इस प्रॉंट में changes करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं तो हम यहाँ पे black को remove कर देते हैं और यहाँ पे sky blue लिख देते हैं तो इस जगा with luxury glasses लिख देते हैं changes करने के बाद हम दुबारा create बटन पे क्लिक करते हैं so viewers आप देख सकते हैं कि हमारी image पहले से काफी change हो चुकी है हम इन्हें open कर लेते हैं so viewers आप देख सकते हैं कि हमारी image बहुत ही प्यारी create हो चुकी है हम इन्हें download कर लेंगे अब हम back आ जाते हैं यह image थी boys के लिए अब हम girls के लिए image create करेंगे तो यहाँ इसी prompt में थोड़ी changes करेंगे जैसा कि यहाँ boy लिखा हुआ है तो हम इसे remove कर देते हैं और यहाँ पर girl लिख देते हैं और यहाँ पर sky blue को remove कर देते हैं और यहाँ पर red लिख देते हैं और यहाँ पर line को remove कर देते हैं और इस जगा hdr add कर देते हैं और इस जगा hdr name change कर देंगे चेंजिस करने के बाद हम दुबारा create बटन पर क्लिक करेंगे सो वीवर्ज आप देख सकते हैं कि हमार image create हो चुकी है हम इनमे से कोई भी image open कर लेते हैं तो वीवर्ज आप देख सकते हैं कि मैंने जो कुछ भी पिरोमिट में लिखा हुआ था सेम वैसे ही पिक्चर जनरेट हो चुकी है हम इन्हें डाउनलोड कर लेंगे